मित्रों, लोकसभा चुनाव 2024 संपन्न हो चुके हैं। जिसको जितनी सीटें मिलनी थी, जिसके खाते में जितनी सीटें आनी थी, आ चुकी हैं। सरकार प्रधानमंत्री मोदी बनाने जा रहे हैं, लेकिन यूपी अभी भी हर किसी के दिमाग में घूम रहा है। आखिर यूपी में सीटें कम क्यों हो गई, ये सवाल का जवाब हर कोई तलाश रहा है। इस सवाल का जवाब तो योगी आदित्यनाथ भी तलाश रहे होंगे और उन्होंने इसीलिए आगे यूपी में कोई भी गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, उन्होंने कई बड़े-बड़े फैसले यूपी के अंदर लेना शुरू कर दिए हैं। क्या फैसले लिए मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले मैं आपको कुछ तस्वीरें दिखाना चाहता हूं। ये तस्वीरें दिल्ली से आई हैं, पुराने संसद भवन से आई हैं। पुराने संसद भवन में योगी आदित्यनाथ जी भी सभी मुख्यमंत्रियों के साथ पहली पंक्ति में बैठे हुए थे। सेंट्रल हॉल में सभा चल रही थी। एनडीए के नेता के तौर पे प्रधानमंत्री मोदी को चुना जा रहा था। आप तस्वीरें भी देख रहे हैं। लेकिन इस पूरे वीडियो में जो एक खास बात नज़र आती है, वो ये बात नज़र आती है कि योगी आदित्यनाथ का चेहरा एकदम उतरा हुआ है। योगी आदित्यनाथ काफ़ी उदास नज़र आ रहे हैं और वो उदास इसलिए नज़र आ रहे हैं क्योंकि उत्तर प्रदेश के अंदर जो पार्टी का परफॉर्मेंस था वो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो गया। बार बार ये कहा जा रहा है कि योगी आदित्यनाथ के यूपी में अगर बीजेपी को 15-16 सीटें और आ गई होती, 20 सीटें और आ गई होती, तो आज जो बहुमत का आंकड़ा है वो बीजेपी के पास होता। तो जाहिर सी बात है कि चाहे कोई ये भी कहे, आप जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, दोबारा से देखिए वीडियो आप, चाहे कोई ये कहे कि ये अमित शाह और योगी का टसल है, चाहे कोई ये कहे कि योगी की बात नहीं मानी गई, या कुछ सीटों पर जैसे लल्लू सिंह की सीट जो अयोध्या वाली सीट है, कहते हैं कि वहाँ पे योगी जी की का सुझाव नहीं माना गया, बहुत जगह ऐसी बातें कही जा रही हैं। लेकिन बहरहाल जो भी हो, रिजल्ट ये है कि यूपी में जो हुआ उससे योगी जी गमज़दा हैं, उससे उसका तकलीफ, उसकी दुख योगी जी को है और शायद इस बात को प्रधानमंत्री मोदी भी समझते हैं। इसीलिए सेंट्रल हॉल में जब योगी आदित्यनाथ प्रधानमंत्री मोदी को शुभकामनाएं देने के लिए आए तो उस वक्त प्रधानमंत्री मोदी ने खुद उनके कंधे पर देखिए किस तरह से एक तरह उनके कंधे को ठोका, एक तरह से उनको बहुत, बहुत हौसला दिया और ये कहा कि अभी तो आगे, इशारा दिया कि अभी तो आगे बहुत लड़ाई है और आगे बहुत मौके मिलने वाले हैं। और योगी जी की सबसे खास बात क्या है, जो कई बड़े-बड़े सांसद जो कि नए-नए सांसद चुन के आए थे, वो योगी जी के साथ जो है सेल्फी लेने लगे। यानी योगी आदित्यनाथ की जो लोकप्रियता है वो सांसदों को भी लगता है कि योगी जी के साथ एक फ़ोटो खिंचा लेंगे तो लोग क्षेत्र में देखेंगे तो कितना अच्छा लगेगा उनको। लेकिन फिर भी योगी जी की उदास, उदासी जो है वो कायम है, क्योंकि यूपी में जो परफॉर्मेंस है वो उतना नहीं रहा। एक तरफ देखिए आप कि यूपी के अंदर योगी जी इस अपनी सीट्स सीट्स को लेकर परेशान है, जबकि दूसरी तरफ जो चार पाँच सीट जीतने वाली जो पार्टी कांग्रेस पार्टी है, उसकी जो राहुल गांधी हैं, उनको उनकी माँ सोनिया गांधी कह रही हैं कि वो शेर है, शेर हैं। आखिर ठीक है, लॉन्चिंग हो गई राहुल गांधी की, ये बात सही है, लेकिन कुल मिलाकर के जो स्थिति है वो ये है कि अभी भी यूपी का जो किला है अब उसको मजबूत करने में योगी आदित्यनाथ पूरी तरह से लग चुके हैं और उन्होंने लगातार कई बड़े-बड़े फैसले लिए हैं, लगातार कई बड़ी-बड़ी मीटिंग्स वो कर रहे हैं। और उसी तरह से उन्होंने इस जो ये यूपी में हार हुई इसके बाद भी कहीं भी योगी जी निराश अपने फैसलों को लेकर देखे तो बिल्कुल भी नहीं हुए। पॉपुलेशन कंट्रोल बिल पर भी चर्चा शुरू हो गई यूपी के अंदर, उस पर बात हो रही है और लगातार मीटिंग्स का दौर चल रहा है। वहाँ पे जो अफसर हैं, जो मंत्री हैं, उनकी लगातार बैठकें चल रही हैं। बैठकें करके सबको आदेश दिए जा रहे हैं, यूपी की सारी व्यवस्थाओं को चाक चौबंद किया जा रहा है। सबसे पहली बात यह है कि सबसे पहला फैसला क्या लिया योगी ने? सबसे पहला फैसला ये लिया योगी ने कि जितने लोग भी ये चुनाव जीतने के बाद सहारनपुर में और तमाम इलाकों में जो लोग भी हुड़दंग करते नजर आए, जो लोग भी समाजवादी पार्टी के सांसदों के समर्थन में उत्पात करते नजर आए, उन सभी के ऊपर कार्रवाई करने के लिए निर्देश दे दिया गया है। ये पहला बड़ा फैसला है। <coughs> दूसरा जो बड़ा फैसला है वो पॉपुलेशन कंट्रोल बिल को लेकर के है। अब देखिए पॉपुलेशन, आप ये बात तो हर जगह पे सब जग जाहिर हो रही है, चाहे रामपुर की बात करें, वहाँ की चर्चा हो रही है कि वहाँ पे एक जहाँ पे कि 2000-3000 के करीब वहाँ पे मुस्लिम वोटर्स थे, वहाँ पे 500 से ज़्यादा प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत वहाँ मकान बने, लेकिन वहाँ पे बीजेपी को एक भी वोट नहीं मिला। तो अब योगी जी का जो अगला टारगेट है वो ये है कि जिस व्यक्ति को, मतलब जिसको भी अगर आपको सुविधाएं देनी है तो वो सुविधाएं उसके अनुपात में होनी चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि अगर मुसलमानों की आबादी अट्ठारह परसेंट है तो उनको तीस चालीस परसेंट योजनाओं का लाभ मिल रहा है, जो कि यूपी की हकीकत है। इस चीज़ को अब योगी आदित्यनाथ रोकना चाहते हैं और इसीलिए अब एक चर्चा हो रही है कि यूपी के अंदर पॉपुलेशन कंट्रोल बिल लाया जा सकता है। और ये जो बिल है इसमें मैं अपने को सुझाव देना चाहता हूँ। इस बिल में जो सामान्य वर्ग है, सामान्य वर्ग में जो लोग कमज़ोर, ये दरअसल बिल ये कहा कह रहा है कि जिनके दो बच्चे से ज़्यादा बच्चे हैं उनको लाभ नहीं मिलेगा योजनाओं का। इसमें हम ये बात ऐड करना चाहते हैं कि जिन सामान्य वर्ग के लोगों के अगर दो से ज़्यादा बच्चे हैं लेकिन वो गरीबी रेखा के नीचे हैं या वो गरीब हैं तो उनको इसका फ़ायदा दिया जाना चाहिए। या ओबीसी शेड्यूल कास्ट के जो लोग हैं अगर वो भी गरीबी रेखा के नीचे हैं तो उनको भी इसका लाभ मिलना चाहिए। इस तरह से इसमें जो लोग गरीबी रेखा के नीचे हैं उनको इसमें लाभ जरूर मिलना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। तीसरा जो बड़ा फैसला ये है कि रोजगार को लेकर के, क्योंकि रोजगार भी कहीं ना कहीं एक मुद्दा रहा, तो उसको लेकर सीधे-सीधे योगी आदित्यनाथ ने आदेश दिया है अपने सभी अधिकारियों को, मंत्रियों को कि जितनी भी भर्तियां हैं, जितने भी सरकारी पद खाली हैं, सबको फौरन के फौरन भरा जाए। तीसरा जो फैसला है वो छात्रों के भविष्य को लेकर के है। योगी जी ने निर्देश दिया हुआ है कि 10 जून तक 10 जून से पहले पहले गर्मी बढ़े उसके पहले पहले जितनी भी प्रतियोगी या जितनी भी प्रतियोगिता की परीक्षाएं हैं, जितनी परीक्षाएं हैं, उन सबको फटाफट जो है निपटाना होगा ताकि छात्रों को बेवजह गर्मी से जूझना ना पड़े। चौथा फैसला उन्होंने ये लिया है कि जितने भी गन्ना किसान हैं उन सभी गन्ना किसानों को पेमेंट जो है वो फ़ौरन के फ़ौरन होनी चाहिए। जो नया सत्र शुरू होने से पहले उनको उनका पैसा मिल जाना चाहिए। ये चौथा जो है उन्होंने बड़ा फैसला लिया है। पांचवा उनका बड़ा फैसला ये है कि बहुत भयंकर भीषण गर्मी शुरू हो चुकी है, इसीलिए कहीं पर भी बिजली कटौती ना की जाए। जब तक कि ट्रांसफार्मर फूक गया, कोई दिक्कत हो गई तो बात दूसरी है, वरना किसी तरह की भी कोई बिजली कटौती नहीं होनी चाहिए। ये बात योगी जी की तरफ से फैसला लिया गया है। और छठा एक सबसे बड़ा फैसला उन्होंने ये लिया है कि मनरेगा के तहत जो मजदूर काम कर रहे हैं उनमें से कई जगह ये खबरें आ रही हैं कि मजदूरों को उनकी पेमेंट नहीं मिली है, तो वो पेमेंट उनको फ़ौरन मिलनी चाहिए। ये सारे बड़े-बड़े फैसले ये बता रहे हैं, ये समझा रहे हैं कि योगी जी ना तो कहीं निराश हैं, ना तो कहीं दुखी हैं। उनके अंदर ये ज़रूर एक उदासी नज़र आती है कि हाँ वो यूपी का चुनाव जो है उनकी अपेक्षा कर सीटें नहीं आई, लेकिन अगर देखें उनका विज़न तो काम पर काम में फोकस में उनमें कोई कमी नहीं है। वो अपने फैसलों के ज़रिए दोबारा से बीजेपी को यूपी के अंदर शीर्ष पर पहुंचाने के लिए पूरी ताकत लगाने जा रहे हैं। ये बात हमें यहाँ पे समझ में आ रही है। और जिस तरह से इस पूरे पुराने संसद भवन में जो बैठक हुई, जो सभा हुई, जहाँ इंडिया का नेता, जहाँ एनडीए का नेता नेता चुना गया मोदी जी को, प्रधानमंत्री जी को, वहाँ पर जिस तरह से प्रधानमंत्री मोदी ने योगी आदित्यनाथ की पीठ ठोंकी, उससे भी समझ में आता है कि जो केंद्र है वो अभी योगी जी के साथ नज़र आ रहा है। तो मित्रों, इस पर आपके विचार क्या हैं? योगी जी का के फैसले पर आप क्या सोचते हैं, या आपकी अगर कोई राय है कि ये फैसला यूपी में होना चाहिए तो उसको भी आप उठा सकते हैं, ये काम होना चाहिए, उसको मैं आगे अपने वीडियो में बताऊंगा। जो आप सोच रहे हैं, आपके मन में जो है वो अपनी टिप्पणी इस पर ज़रूर लिखिए। नमस्कार, धन्यवाद।